अस्सलाम वालेकुम, Programmer Cheema here. आज हम Programming का एक बहुत दिलचस्प हिस्सा सीखने जा रहे हैं, बहुत एक्साइटिंग हिस्सा सीखने जा रहे हैं और इसको हम फंक्शन का नाम देते हैं। functions को हम सब रूटीन भी कह सकते हैं। इस video में मैं आपको ये नहीं बताने लगा कि functions को कोड कैसे करते हैं, बल्कि मैं आपको ये बताने लगा हूँ कि functions का मकसद क्या है, functions क्या होते हैं और functions क्यों इस्तेमाल किए जाते हैं। फंक्शन एक ऐसे डब्बे का नाम है कि जिसके अंदर हम एक इनपुट डालते हैं, कोई भी चीज़ डालते हैं और फिर बदले में हमें एक आउटपुट मिलता है। हम ये कह सकते हैं कि वो उस इनपुट के साथ कोई प्रोसेस करता है और जवाब में हमें एक आउटपुट मिलता है। किसी भी टास्क को करने के लिए जो कोड होता है या कह लें इंस्ट्रक्शंस होते हैं, अगर हम उनको किसी एक यूनिट के अंदर पैक कर लें तो हम उसको सब रूटीन का नाम दे सकते हैं। ये फंक्शन और सब रूटीन की जनरल डेफिनेशंस हैं, लेकिन Programming में ये दोनों चीज़ें तकरीबन एक ही हैं, मतलब आपस में मिलती जुलती हैं और इसको हम एक ही चीज़ कंसीडर करते हैं और हम फंक्शन का लफ्ज़ ज़्यादातर इस्तेमाल करते हैं। तो Programming में फंक्शन क्या चीज़ है? इससे मुराद ये है कि एक ब्लॉक ऑफ कोड, मतलब कुछ कोड की लाइंस जो कि एक ब्लॉक में हो और उस ब्लॉक ऑफ कोड के इनपुट्स और आउटपुट्स हो सकते हैं। इनको इस्तेमाल करके हम लो लेवल कोड को हाई लेवल कोड में कन्वर्ट करते हैं। c++ एक low-level language है, यानी कि ऐसी लैंग्वेज कि जिसके अंदर हमने हर टास्क को डिटेल में कोड करना होता है और हर एक एक चीज़ हमने खुद टाइप करनी होती है, जो कि काफ़ी ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग होती है। इसमें काफ़ी वक्त लग जाता है किसी भी प्रोग्राम को बनाने के लिए। अब हम एक लो लेवल और हाई लेवल की एग्जांपल लेते हैं कि फ़र्ज़ करें कि आपने एक विंडो बनानी हो या ओपन करनी हो किसी भी एप्लीकेशन की, लेकिन आप सीधा सीधा विंडो को ओपन नहीं कर सकते। आपको कुछ चीज़ें जहन में रखनी पड़ेंगी। आपको उस विंडो का टाइटल बताना होगा, आपको उस विंडो की हाइट और विड्थ भी इनपुट करनी होगी, डालनी होगी। आपको ये भी बताना होगा कि विंडो को स्क्रीन के सेंटर में शो करना है, डिस्प्ले करना है। और ये तो सिर्फ एक मिसाल है। प्रोग्राम के अंदर जितने भी छोटे छोटे टास्क होते हैं, जैसे कि अभी एक छोटा सा टास्क है विंडो को ओपन करना, इसमें इतनी ज़्यादा डिटेल्स होती हैं और इन्हीं डिटेल्स को सेट करते करते जो है आ, कह लें कि बहुत वक्त लग जाता है, बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग होता है सारा प्रोसेस। लो लेवल से मुराद सीधी सी बात है कि ज़्यादा कोड होगा, ज़्यादा डिसीजंस आपको खुद लेने होंगे और आपको ज़्यादा एफर्ट लगानी पड़ेगी, लेकिन बदले में आपको ज़्यादा कंट्रोल मिलेगा और जो टास्क आप एग्जीक्यूट करेंगे वो आप फटाफट एग्जीक्यूट कर लेंगे। मसलन फ़र्ज़ करें कि हम सादी ज़ुबान में अगर इसी पूरी जो बात है जो मैंने पीछे की उसे कहें तो हम इस तरह से कहेंगे कि hey computer, make a variable of window, make another variable of size, and then window size equal to that size, stretch the window gradually to that size, window in the center, and then force the window to be shown, blah blah blah, बहुत कुछ। सिर्फ विंडो ओपन करने के लिए हमें इतना ज़्यादा कोड लिखना पड़ेगा और इतना ज़्यादा सोचना होगा कि क्या, कितना, किस तरह, ठीक है। और इसी को हम लो लेवल कहते हैं। इसमें कोई शक नहीं कि इसमें कंट्रोल हमें ज़्यादा मिलता है और हम चीज़ों को एग्जैक्टली उसी तरह मतलब हम सेट कर सकते हैं जिस तरह हम चाहते हैं। लेकिन इसका एक मसला ये है कि इसको करने में टाइम लगता है, ये मुश्किल तरीका है मतलब किसी भी करने का। अगर आपने एप्लीकेशन के अंदर या गेम के अंदर टास्क करने हैं छोटे मोटे जितने भी होंगे, तो उसमें इतनी डिटेल्स के अंदर जाकर सारा कुछ सेट करना ये एक बहुत मुश्किल काम है और इसको आसान करने के लिए functions और subroutines का इस्तेमाल किया जाता है। अब इसी के बरअक्स अगर हम हाई लेवल को देखें तो हाई लेवल में क्या हिसाब है कि कम कोड, कम एफर्ट और आप आराम से अपना काम कर लेंगे। जैसे कि यहाँ उसी लंबे से जो बड़ा सा पैराग्राफ है उसी को छोटा करके बस एक सीधी सी लाइन है, computer open up the window, ठीक है। इसमें कोई शक नहीं कि इसमें कंट्रोल कम है, आप इसमें हर चीज़ नहीं सेट कर रहे कि क्या विड्थ है, क्या हाइट है और सारी चीज़ें, ठीक है। हाई लेवल कोड को एग्जीक्यूट करने में थोड़ा सा परफॉर्मेंस डिक्रीज होती है, बहुत माइन्यूट। आजकल के मॉडर्न कंप्यूटर्स हैं और वो इस चीज़ को इतने आराम से हैंडल कर लेते हैं, मतलब कोई फ़र्क महसूस नहीं होता किसी भी तरीके से, ठीक है। तो कोशिश ये होनी चाहिए कि हम लो लेवल से हाई लेवल की तरफ जाएं। अभी जो हमने पीछे बात की computer open up the window, इसमें जो ओपन अप द विंडो की जो बात है वो क्या है, वो क्या है, वो एक एब्स्ट्रैक्शन है। जी हाँ, एब्स्ट्रैक्शन। abstractions जो है कोड को आसान बना देती हैं पढ़ने में भी और कोड के साथ काम करने में भी। अब देखें, मैं और आप और कोई भी बंदा आराम से समझ सकता है कि ओपन अप द विंडो का क्या मतलब है, लेकिन मज़े की बात है कि कंप्यूटर भी इस बात को उसी तरह समझ रहा है कि जिस तरह आप इस बात को समझ रहे हो। तो ये, ये थोड़ा सा ट्रिकी है, मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ कि अब कंप्यूटर ये जानता है कि ओपन अप द विंडो का क्या मतलब है, क्योंकि आपने कंप्यूटर को बता दिया कि ओपन अप द विंडो का ये मतलब है, ये ये करना है जब मैं बोलूँ ओपन द विंडो। और इस एब्स्ट्रैक्शन को बनाने के लिए हम फंक्शन का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अब हम एक इंतहाई अहम सवाल की तरफ आते हैं कि हमने functions कहाँ कहाँ इस्तेमाल करना है और आखिर इस्तेमाल ही क्यों करने हैं? तो सबसे पहली वजह है abstractions, जैसे कि हमने पीछे बात की। फ़र्ज़ करें कि आपने हज़ार लाइनें कोड की लिख दी, ठीक है, एक ही जगह सारा का सारा कोड है। अब अगर आप छः महीने बाद कोड फिर से खोलें, हज़ार लाइनें, ठीक है, तो आपको क्या मुश्किल नहीं लगेगा? आपको ज़रूर मुश्किल लगेगा। आप नहीं चाहेंगे कि आप हज़ार लाइनें पढ़ें, आपको बहुत आ, मुश्किल लगेगा कि आप सारा का सारा कोड फिर पढ़ें और उसे समझें। और यहाँ मैं सिर्फ हज़ार लाइनों की बात कर रहा हूँ, प्रोग्राम जो है वो 10-20 लाख लाइनों तक भी चले जाते हैं, बहुत बड़े-बड़े प्रोग्राम्स भी बन जाते हैं। ऐसे में अपने सारे कोड को पढ़ना और उसके साथ काम करना इंतहाई मुश्किल हो जाता है। और यहाँ हमने functions को इस्तेमाल करके अपने कोड को आसान बनाना है, नई टैग्स बनाने हैं, नए abstractions बनाने हैं, ताकि हमारे पढ़ने में आसानी हो और हम इसके साथ आराम से काम कर सकें। डिवाइड एंड कंकर। अब आप साइंस की मिसाल ले लें कि साइंस बायो, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स और ढेर सारी ब्रांचेस में डिवाइड हुई है और उसके बाद वो ब्रांचेस भी आगे से मज़ीद डिवाइड हुई हैं। तो इसकी वजह क्या है? इसकी वजह यह है कि साइंस को हम सिंप्लीफाई करें, साइंस को हम कन्वीनियंट बनाएं और अपने लिए आसान बनाएं, फ्लेक्सिबल बनाएं। ये तो सिर्फ एक मिसाल है और इसी तरह हम हर चीज़ को डिवाइड करते हैं ताकि हम उनको आसान बनाएं। हम हर चीज़ का कैटलॉग्स बनाते हैं, चैप्टर्स बनाते हैं, पैराग्राफ्स बनाते हैं। ऐसा कभी नहीं होता कि सारा कुछ एक ही जगह हो जाए, और अगर ऐसे हो जाए तो फिर बहुत मुश्किल हो जाता है इंसान के लिए, हमारे लिए उसको एब्जॉर्ब करना, उसको समझना। और यही वजह है कि हम कोड को भी डिवाइड करते हैं। तो अब हम अगली वजह की तरफ आते हैं और वो है रीयूजेबिलिटी। functions तब इस्तेमाल किए जाएं जब इस बात का हमें अंदाज़ा हो कि जो ब्लॉक ऑफ कोड हम अभी अपने सामने रखे हुए हैं वो हमने बार बार इस्तेमाल करना है। अब यहाँ एक मिसाल दी हुई है, string name, C out enter your name, cin name, ठीक है। और फ़र्ज़ करें कि हमने बार बार इस्तेमाल करने हैं तीन लाइनें, सिर्फ तीन लाइनें, ठीक है। और अब ये जो तीन लाइनें हैं हम इसको एक फंक्शन के अंदर डाल रहे हैं और उस फंक्शन का नाम हमने डाल दिया इंटर नेम, ठीक है। अब हमें जहाँ जहाँ भी नाम इंटर करना है, हम बजाय कि तीन लाइनें लिखें, हम सिर्फ एक लाइन लिखेंगे और वो है इंटर नेम। फ़र्ज़ करें कि हमने नाम को जो है दस बार इंटर करना है, दस बार इनपुट करना है, तो इस फंक्शन को अगर हम इस्तेमाल करेंगे तो तीस लाइनों की बजाय, तीस कोड लाइंस की बजाय सिर्फ दस कोड लाइंस इस्तेमाल होंगी। अब ज़रा आप खुद ही सोचें कि तीस पेजेस वाली किताब ज़्यादा आसान पढ़ना होगी या दस पेजेस वाली किताब। ऑब्वियसली कि जितना कोड छोटा होगा उतना आसान होगा कोड को पढ़ना। Functions बार बार एक ही कोड को लिखने से बचाते हैं और आपकी ज़िंदगी आसान कर देते हैं। <laughs> तो अगला पॉइंट है ease of use, avoiding unnecessary understanding of code. जब आपने एक दफ़ा फंक्शन के अंदर कोड लिख दिया तो आपको उस कोड को दोबारा कभी भी समझने की ज़रूरत नहीं है। जो कोड आपने फंक्शन के अंदर लिखा है आप उस कोड को बगैर समझे बार बार इस्तेमाल कर सकते हैं। ये बिल्कुल इसी तरह है कि आप गाड़ी चलाते हैं लेकिन आपको ये नहीं पता कि गाड़ी के अंदर के पुर्जे एक दूसरे से किस तरह काम करते हैं। आप माइक्रोवेव चलाते हैं लेकिन आपको ये नहीं पता कि माइक्रोवेव के अंदर किस तरह से खाना गर्म होता है। आप रोज़ बल्ब चलाते हैं लेकिन आपको ये नहीं पता कि बिजली किस तरह से काम करती है। आप कंप्यूटर या मोबाइल चलाते हैं लेकिन आपको ये नहीं पता कि उसके अंदर एप्लीकेशंस, वेबसाइट्स और ये सारी चीज़ें हैं वो कैसे चलती हैं। बिल्कुल इसी तरह आप फंक्शन इस्तेमाल करते हैं लेकिन आपको ये नहीं पता होता कि फंक्शन के अंदर क्या कोड है। इस वीडियो को ख़त्म करने से पहले हम एक फंक्शन या सब रूटीन कह लें उसकी एग्जांपल देखते हैं, और वो एग्जांपल ये है जो हम बार बार हर प्रोग्राम में देखते हैं, इंट मेन रिटर्न ज़ीरो। ये फंक्शन और सब रूटीन ही है और इसको हम कहते हैं मेन फंक्शन। कोई भी सी प्लस प्लस कंपाइलर हमेशा इस मेन फंक्शन के अंदर जो कोड होता है उसको एग्जीक्यूट करता है। मुझे उम्मीद है कि आपको functions का कॉन्सेप्ट समझ आ गया होगा, और अगर आपको functions की कॉन्सेप्ट की समझ आ गई तो फिर इस वीडियो को लाइक करें, दूसरों के साथ शेयर करें और साथ ही साथ इस चैनल Programmer Cheema को सब्सक्राइब करते जाएं। मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।